नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों पूरे 90 सालों के बाद 4 जून दिन रविवार को दिखेगा जेश्ट पूर्णिमा का चांद इन चार आशिवालों की लगेगी लोटरी जीहां दोस्तों मालक्ष्मी के आशिरवात से पूरे 90 सालों के बाद 4 जून दिन रविवार को जेश्ट पूर्णिमा के दिन बन रहे धिव्य और दुरलब महाशुब सयोग महालक्ष्मी योग में अब 12 राशियों में से 4 राशी वालों की किसमत चमकते वाली है इन 4 राशी वालों को इसी दिन यानी जेश्ट पूर्णिमा के दिन लोटरी लगने वाली है खुद दन की देवी मालक्ष्मी अब इन 4 राशी वालों के घर पधार रही है जिसे अब इन 4 राशी वालों की जीवन के सवी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आप इन चार राशी वालों के जीवन में आने वाली है मा लक्ष्मी के आशिरवाद से अपार खुशियां ही खुशियां जिससे अब इन चार राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों ये खुश नसीब और भागेशाली चार राशियां कौन-कौन सी है जिनकी मा लक्ष्मी का आशिरवाद से चार जून दिन रविवार को जेश्ट पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग बनने से लोटरी लगने वाली है ये चार राशि वाले धन से माला माल होने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको इनी चार भागेशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंध तक पूरा देखें बिलकुल मिस ना करें क्योंकि ये वीडियो इन च सबसे रिक्वेस्ट करते हैं मालक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी अविशे लिखें मालक्ष्मी का आशिर्वात आप पर हमेशा बना रहें दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें दार्मिक घ्रन्तों के अनुसार हिंदू धरम में जैष्ट मा की पूर्णिमा का विशेश महत्व बताया गया है पंचां के अनुसार जैष्ट मा शुकलपक्ष की पूर्णिमा चार जून को होगी हिंदू कैलिंडर के अनुसार जैष्ट मा साल का तीसरा महीना होता है जेश्ट का अर्थ बड़ा अर्थात विद्वान के रूप में बताया गया है ऐसे ही जेश्ट मा की पूर्णिमा भी विशेश तोर पर मनाई जाती है हिंदु धरम में पूर्णिमा जिथी का विशेश महत्व माना जाता है जीवन में सुक, स्मृधी और खुशाली के लिए जेश्ट मा की पूर्णिमा के दिन वरत और पूजा करने का विधान है जेश्ट पूर्णिमा का दिन भगवान विश्णू और शिवको समर्पित दिन है इस दिन पूजा पाठ दान, ध्यान और स्नान करने का महत्व होता है इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने, वरत एवं दान पुन्य करने से विशेश फलों की प्राप्ती होती है ऐसे में इस दिन पूजा अर्चना के साथ कुछ उबाय करने से विशेश लाव प्राप्त होंगे जेश्ट पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी की पूजा का महत्व है जेश्ट पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करने से अपार्धन की प्राप्ती होने की दार्मित मानिता भी बताई गई है कहा जाता है कि इस दिन विधी विधान के साथ माता लक्ष्मी की पूजा करने से उंकी कृपा सदेव बनी रहती है जेश्ट पूर्णिमा पर स्नान, ध्यान, दान, आधी करने का विशेश महत्व बताया गया है इस दिन चंद्रमा के निमित चीजें दान करने का भी विशेश महत्व बताया गया है जेश्ट पूर्णिमा पर चांदी, फल, फूल, चावल, शक्कर, जरुरत मंदों को खाना, दही, मोती आधी चीजे दान करने से काफी लाब मिलता है जेश्ट पूर्णिमा के महत्व को लेकर हमने जोतिश रास्ट्र की जानकारी से प्राप्त की है पूर्णिमा सबसे खास और महत्व पूर्ण है जेश्ट पूर्णिमा 4 जून 2023 को रविवार के दिन सिद्धी योग में मनाई जाएगी सिद्धी योग में किये के कार सिद्ध ही होते है ये पूर्णिमा लोगों के सबसे खास बताई की जाती है ये पूर्णिमा साल में होने वाली सभी पूर्णिमा से बड़ी होती है ये बिना देरी के फल देने वाली होती है जेश्ट मा की पूर्णिमा पर पित्रों के निमित कारे करने का विशेश महत्व होता है दोस्तों चलिए अब बात करते हैं उन चार खुशनसीब और ठागेशाली राश्यों के बारे में जो की 4 जून 2023 दिन रविवार को जेश्ट पुनिमा के दिन बन रहे अमरित सितियोग, सरवात सितियोग, महालक्ष्मी योग और धनलक्ष्मी प्राप्त योग में इन चार रा धन राशी से माला माल होने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं मालक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है सनाधन धरम के शास्त्र और प्राणों में वर्नित है कि यदि किसी पर धन की देवी मालक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की कमी नहीं होती लेकिन क्या आप इस बात से परिचिते की मालक्ष्मी का सुभाव बेहत चैंचल बाना जाता है ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी मालक्ष्मी एक जेगे टिक कर नहीं रह पाती यहीं वज़य है कि मलिशे के जीवन में धन सम्मन्दी उतार चड़ाव हमेशा आते ही रहते हैं धन की देवी को प्रसन करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं जिससे माँ खुश होकर व्यक्ति को माला माल बनाती है जी हाँ दोस्तों आज की समय में इंसान को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इसका सबसे पहला कारण आर्थिक तंगी है इसके अतरिक्त मनिशे के जीवन में ऐसे उतार चड़ा ग्रहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं इसलिए मनिशे हमेशा से ही बविशे को लेकर काफी उत्सुक रहता है इसी क्रम में इस बार अविशेश महासयोंग बन रहा है जिसमें मालक्ष्मी आप चार राश्यों पर बहुत अधिक प्रसन हो गई है और इन पर अपनी कृपा बरसाने वाली है आपकी जानकारी के लिए बता दे जैसा कि हमने बताया है कि मनिशे की जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा मैत्व होता है इनकी चाल से सीधा हमारे सावारी जीवन पर असर पड़ता है कभी कोई ग्रह किसी राशी के लिए खुश्या लेकर आता है तो कभी दिकतों का सामना भी करना पड़ता है इसी क्रम में इस बाद की महा सयोंग से मालक्ष्मी इन चार राशी वालों पर बहुत अधित प्रसन हो गई है यूँ कहें कि इन चार राशी वालों की अब लोटर लगने वाली है जी हाँ दोस्तों ऐसा सयोंग जीवन में कभी कभी ही आता है जिसमें मालक्ष्मी चार राश्यों पर अपनी क्रिपा बरसाने वाली है जी हाँ दोस्तों अब इन चार राशी वालों के जीवन में मालक्ष्मी के आशिरवात से अपार खुश्यों की प्राप दोस्तों कन्या राशी वालों को बता दे मालक्ष्मी का आशिरवाद आप लोगों के जीवन में अब बड़ा परिवर्तन लाने वाला है जी हाँ दोस्तों आपके लिए अब समय अत्यंत शुब रहने वाला है और मालक्ष्मी के आशिर्वात से आप बहुत अधिक धनलाव प्राप्त करने वाले हैं धन समय जित अने प्रकार के लाप आपको अब प्राप्त होने वाले हैं धन प्राप्ति के अनेकों अवसर कन्या राशी वालों अब आपको प्राप्त होने वाले हैं मालक्ष्मी स्वयम आपके घर पर आपकी जोली खुश्यों से भरने वाली है जल्द उसको आप हर कठिनायों का सामना कर सकेंगे और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे आपके आर्थिक सिती में सुधार होगा और आपका जीवन सुख में बनेगा साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफ़ा होगा साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी सम्मंदिक कोई बहुत बड़ी खुशकबरी प्राप्त होने वाली है कन्या राशी वालों कहना गलत नहीं होगा मालक्ष्मी के आशिरवाद से अब आपके जीवन में खुश्यों का बंडार आने वाला है आपका जीवन मालक्षमी खुश्यों से भरने वाली है आपके जीवन में अब आपको अनेकों प्रकार के लाव धनलाव और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होगी जिसे आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है मेश राशी दोस्तों मेश राशी वालों को बता दे कि आपकी कुंडली में जवरगस्त मालक्षमी योग बन रहा है ये सयों कभी-कभी ही बनता है जब जिसके कारण आपके लिए मालक्षमी का आशिर उनने सुख सुवीधाओं की कोई कमी नगी रहेगी आपके किसमत में मा लक्षमी का ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जग से अब लावी लाव मिलेगा आप व्याबार में देखेंगे कि आपको व्यापार में लाव मिलने वाला है जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार विंदुगुना रात चोगुना तरखी करेगा आपको हर जग से ही अब लावी लाव मिलेगा साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं या नौकरी की तलाश में हैं उनकी मन चाही इच्छा पूरी होगी उन्हें मन चाहा नौकरी मिल लेगी और साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन बेतन विदी के भी योग है मेश राशी वालों मा लक्ष्मी के आशिरवाद से अब आपको धन प्राप्ती के अनेग अवसर प्राप्त होने वाले हैं मा लक्ष्मी के आशिरवाद से संतान प्राप्ति का सुख भी मिलने वाला है कहना गलत नहीं होगा मा लक्ष्मी के श्रीवाद से मेश राशी वालू अब आपके जीवन में खुशियाईं खुशियां आने वाली है अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है मालक्षमी स्वयम आपकी जोली खुश्यों से भरने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा अगली राशी दोस्तों आती है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों को बता दे मा लक्षमी अब आपके उपर बहुत अधिक प्रसन हो गई है आपके उपर मा लक्षमी की जवर्दस क्रिपा बन रही है जिसकी वज़े से आपके घर में सुख स्मृधी आएगी और पैसा बढ़ेगा अधिक धनलाब अब आपको होने वाला है अब कोई जल्दी नया काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको सफलता प्राप्ट होगी आपके आर्थिक सिति में सुधार होगा और आपके घर परिवार में शांती बनी रहेगी और आपको बताने कुम्ब राशी वालों जो लोग व व्यापार में अधिक मुनाफ़ मिलने वाला है उनका व्यापार दिन दुगनी राज चोगनी तरक्की करेगा साथी सा चुलो विदेश में जाकर नौकरियां फिर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो वो सपना इनका जल्दी पूरा होगा मालक्ष्मी की कृपा से आप अब बहुत आसान तरीके से पूरे होने वाले हैं आपके सालों साल के रुके हुए काम सफलता पूर्वक पूरे होंगे आपको हर जगे से ही अब कुम राशी वालों लवी लाब मिलने वाला है जी हाँ मालक्ष्मी की जबर्दस्त कृपा आपके उपर बन रही है यूँ कहें कि आपकी जल्दी अब लोटरी लगने वाली है कुम राशी वालो मालक्ष्मी के आशिरवाद से ही अब आपको अनेक प्रकार के धनलाव प्राप्ति के योग है और आपके जीवन में अब वो बड़ा परिवर्तन होने वाला है जिससे आपकी खुश्शी का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बदल जाएगा जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो राशी है तुला राशी दोस्तों बता दे तुला राशी वालों को पता नहीं कि मालक्ष्मी की विशेश क्रिपा आपके उपर बन रही है जिससे आपको बहुत जादा आर्थिक लाब होगा और उसके साथ ही पूरों में की गई आपके मेहनत का परिनाम अब आपके सामने आएगा व्यवसाय में आपकी योगयता का प्रजर्शन अब सभी लोग देखेंगे तुला राशी वालों अब आप देखेंगे कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है जी हां दोस्तों मालक्ष्म आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन लाने वाली है जो आपके कभी सोचा भी नहीं होगा आपके जीवन में अब खुश्यां ही खुश्यां आने वाली है समाज में आपका मान समान बड़ेगा आपको मित्रों का सयोग प्राप्त होगा लक्ष्मी योग के कारण प्रफित कमाई होगी अब आपके ऊपर अनेक प्रकार के लाब धनलाब तुलाराशी वालूं अब आपको प्राप्त होनेये साथी स्वात्व हो लोग नया वाहन या मखान खरेदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना इनकी अविश्य सफल होगी साथी साथ जिन लोगों को संतान की प्राप्ति है उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है जिहां दोस्तों कहना गलत नहीं होगा तुला राशी वालों अब मालक्ष्मी के आशिरवात से आपको हर जगे से लाव ही लाव मिलेगा नौकरी करने वालों को नौकरी में पधोनुति और वेतन विद्धी के योग हैं जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मन चाही नौकरी प्राप्त होने वाली है कहना गलत नहीं होगा तुला राशी वालों, मा लक्षमी के आशिरवाद से आपको सभी इच्छाएं अपोन होगी और समय आपके लिए पोन अब पक्ष में रहेगा जी हां दोस्तों, ये चार राशियां मा लक्षमी के आशिरवाद से अब धन से माला माल होने वाली है यूँ कहें इन 4 राशी वालों को करोड़पती बनने से कोई नहीं रोक सकता ये 4 राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं इन 4 राशी वालों को मा लक्षमी का आशिर्वाद इनके जीवन में अनेक प्रकार के लाव, धनलाव और बड़ी सफलताओं की प्राक्ती होने वाली है जिसे इन चार राशी वालों का जीवन बदल जाएगा मालक्षमी का आशिवाद आपको प्राक्त हो सची दिल से कमेंट बॉक्स में जै मालक्षमी अविश्य लिखी वीडियो को लाइक जरूर करी, शेर करी, जै मालक्षमी